नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आइए हम एक नए इंपॉर्टेंट टॉपिक पर चलते हैं, ठीक है, मानव रोग पर। ठीक है, मानव रोग पर चल रहे हैं। अगर हम देखें ज़रा, ह्यूमन डिजीजेस जो फैलती हैं वह जीवाणु, विषाणु, प्रजीवगण, प्रोटोजोआ और फंगस। हम एक एक करके इन सारी चीज़ों को डील करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एक न एक सवाल कैसे न कैसे करके तो आपके एग्जाम में आपको दिखेगी ही दिखेगी। विटामिन्स और रोग यहाँ से, और खासकर आप प्रेजेंट का सीन देख ही रहे हैं तो रोगों से सवाल बनने के चांसेस पूरे के पूरे हैं। इस वजह से इसको बहुत अच्छे से हम डील करेंगे, इसको जरा सा भी हल्के में नहीं लेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं जरा हम कि किस तरीके से सवाल पूछे जाएंगे और क्या पूछे जाएंगे। रोग तमाम हैं, लाखों रोग हैं, पर हम अपने काम के रोगों की बात करेंगे। काम मतलब हमारे काम नहीं आएंगे, ठीक है, पर जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है हम उनकी चर्चा करते हैं। चलिए यार स्टार्ट करते हैं। आते हैं जरा हम बैक्टीरिया पर, जीवाणु पर, ठीक है। आप जरा देखिए, सबसे पहले तो इसकी खोज किसने की थी? महोदय ल्यूवेनहॉक ने की थी सोलह सौ छिहत्तर में। होने वाले ये रोगों के मैंने नाम लिखे हैं, इनसे जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं, जहां से जो चीजें आपको आ, मतलब क्रिएट की जा सकती हैं, उनके सब बारे में बात हमने की है, ठीक है। हो सकता है एक आध दुक्का रोग इधर उधर रह जाए, पर वो इतना हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर भी हम यहां देख रहे हैं जरा, हैजा, कॉलेरा, ठीक है, कॉलेरा। अच्छा एक बात और, जो लोग कहते हैं सर बैक्टीरिया का जीवाणु, मैंने जानबूझ के यहां लिख दिए हैं, मैं वायरसेस में आपको नाम नहीं बताऊंगा। पूछिए क्यों? वो इस वजह से क्योंकि इनके जो बैक्टीरिया वायरसेस के नेम है वो उसी रोग के आधार पर ही रखे गए हैं। जैसे अगर मैं बात करूं हैजा, हैजा को देखिए क्या नाम है उसके जीवाणु का, विब्रियो कॉलेरी, कॉलेरा से कॉलेरी, ठीक है। इसी तरह टाइफाइड से टाइफी, है ना। लेप्रोसी अगर आप देखेंगे तो लेप्रेई, ट्यूबरकुलोसिस में अगर आप जाएंगे तो इसके लिए मैंने वो नहीं लिखा है, आप उसमें भी नाम एकदम सेम टू सेम वैसा ही रहेगा, ठीक है। काली खांसी, कुकुर खांसी, वूफिंग कफ, टिटनेस वगैरह, तो आपको उसमें नाम में दिख जाएगा, आपको उसी रोग के नाम में ही आपको जहां तक है मोस्टली नब्बे परसेंट के केसेस में आपको बैक्टीरिया का नाम और उस जो है रोग का नाम में आपको मैच हो जाएगा, ठीक है। तो आप मैचिंग वाले को ऑप्शन कर सकते हैं। तो हैजा, हैजा में छोटी आंत पर प्रभावित होती है, जो आपके भोजन जो पच रहा होता है उसको क्या काम करती है, विलाई होते हैं, रसांकुर होते हैं, वो अपना कार्य करना बंद कर देते हैं, तो पूरा का पूरा शरीर से लिक्विड वगैरह सब बाहर हो रहा होता है हैजा में। हालांकि अब इस तरह होता नहीं, पहले चूहों वगैरह की वजह से होता था, जब बहुत ज़्यादा संख्या में चूहे मारे मारे जाते थे तो वहां से हैजा फैलने का खतरा रहता था, खासकर पानी वगैरह से यह फैलता है, ठीक है। जीवाणु के अधिकतर जो रोग हैं वह पानी या भोजन इससे फैलते हैं, हवा से बहुत कम फैलते हैं पर फैलते हैं। पर हैजा, टाइफाइड, ठीक है, ये सब पानी के ही संक्रामक रोग फैलाते हैं पानी, ठीक है। तो हैजा की अगर बात करें तो विब्रियो कॉलेरी जिसकी वजह से होता है, छोटी आंत प्रभावित होती है। नेक्स्ट आते हैं टाइफाइड। टाइफाइड में देखिए साल साल्मोनेला टाइफी, बुखार रहती है, कमजोरी रहती है, मेनली यकृत प्रभावित रहता है, भूख नहीं लगती इसमें, और काफी टाइम बाद ये पता लगता रहता है टाइफाइड, लेकिन लोग इग्नोर करते हैं, दिखाते नहीं है, चार पांच महीने बाद मालूम लगता है कि यार हम हमें तो टाइफाइड, फिर उसको मैनेज करने में और समय लगता है। तो टाइफाइड के लिए साल्मोनेला टाइफी, बुखार, कमजोरी, यकृत प्रभावित होता है, लीवर, ठीक है। आगे आते हैं डायरिया, अतिसार, ठीक है। इसके लिए जो है आपका कौन जिम्मेदार है, ई कोली, खासकर बच्चों में इसका खतरा बढ़ जाता है, जिंक वगैरह की मात्रा कम हो जाती है, डायरिया का बढ़ने का खतरा कम बढ़ जाता है, ठीक है। विटामिन ए की कमी भी कहीं ना कहीं इसके लिए रिस्पॉन्सिबल थी, आपने देखा होगा विटामिन का अगर आपने क्लास किया होगा तो, क्योंकि विटामिन ए कम होगा, शरीर के जिंक वगैरह सोखने की क्षमता कम हो जाएगी, तो यहां से डायरिया का बढ़ने का खतरा बढ़ जाएगा। ई कोली नाम का जीवाणु इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है डायरिया के लिए, अतिसार के लिए, खासकर छोटे बच्चों में यह ज्यादातर देखा जाता है। कुष्ठ रोग, लेप्रोसी, ठीक है, इसके लिए माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री। कुष्ठ रोग में बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, हो सकता है उनको लगे ये फंगस है, जी नहीं, फंगस नहीं है। कुष्ठ रोग जो होता है आपका वो बैक्टीरिया की वजह से है। इस बैक्टीरिया का नाम है माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री, ठीक है ना, माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री इसके बैक्टीरिया का नाम है। और यहाँ पर कुष्ठ रोग में जो आपकी गांठें हैं, वैसे चाहे पांव की हो गई या नाखून के किनारे हिस्से हो गए, ये ज्यादातर प्रभावित होते हैं। त्वचा तो होती ही होती है, पर ये जो आपके जॉइंट्स हैं, जहां पर मेनली जो उभरे हुए जॉइंट्स हैं जो कि आपके हवा वगैरह के संपर्क में है, ये वहां से ज्यादा प्रभावित होते हैं आपका कुष्ठ रोग में। ट्यूबरकुलोसिस, क्षय रोग, दवा का नाम जो है बी सी जी है, ठीक है, ये याद रखिए, बी सी जी का टीका लगाया जाता था। बैसिली कालमेटी ग्यूरिन, इसका फुल फॉर्म है बैसिली कालमेटी ग्यूरिन। ट्यूबरकुलोसिस को क्षय रोग कहते हैं। ज्यादातर फेफड़े प्रभावित होते हैं, लेकिन यह पूरी तरीके से कहना गलत है, आ, मतलब आ, मतलब सॉरी पूरी तरह से ये कहना सही नहीं होगा कि यह सिर्फ और सिर्फ फेफड़ों को प्रभावित करता है, यह शरीर के और हिस्सों में भी हो सकता है टीबी, जरूरी नहीं है सिर्फ फेफड़े, लेकिन मोस्टली ये देखा जाता है कि जो आपका ट्यूबरकुलोसिस है वह फेफड़ों को ही प्रभावित करता है। आगे आते हैं यार, काली खांसी, कुकुर खांसी या वूफिंग कफ कहते हैं, ठीक है, इसमें भी आपके फेफड़े ही प्रभावित होते हैं। कुकुर खांसी में बहुत तेज खांसी आती है और भारी खांसी आती है, भारी आवाज की खांसी आती है, उसमें वूफिंग कफ कफ भी ज्यादा निकलता है। यह भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से है, जीवाणु संक्रमण संक्रामक रोग है काली खांसी या कुकुर खांसी, ठीक है। अब जरा आगे, आगे आते हैं, जरा देखें आप, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा टिटनेस, ठीक है ना, टिटनेस टिटनेस भी आप देखेंगे जंग लगी चीजों से अगर चोट वगैरह लग गया तो टिटनेस का इंजेक्शन लगवाना पड़ता है। इसके जो जीवाणु होते हैं वह मिट्टी और हवा में पाए जाते हैं, तो हवा से ही जंग लगती है, या मिट्टी में फावड़ा वगैरह अगर आप चला रहे हैं या कोई भी ऐसी चीज है जो मिट्टी में बराबर इस्तेमाल हो रही है उससे चोट लग रही है, तो आपका टिटनेस का इंजेक्शन लगवाना पड़ेगा। एक टिटनेस का इंजेक्शन छह महीने तक के लिए वैलिड रहता है, अगर उसके दौरान फिर चोट लग जाती है तो आपको वापस इंजेक्शन लगवाने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद अगर देखें इसके टीके का नाम क्या है भैया, टिटनेस टॉक्साइड। टिटनेस के टीके का नाम क्या है, टिटनेस टॉक्साइड। तंत्रिका तंत्र प्रभावित करता है, नर्वस सिस्टम प्रभावित करता है, ठीक है। इसके बाद इस टीके की खोज जो थी वो बेहरिंग साहब ने की थी अठारह सौ नब्बे में। टीके की खोज किसने की थी, बेहरिंग साहब ने की थी, अठारह सौ नब्बे में की थी। तो ये रही टिटनेस की बातें। इसके बाद अगर हम देखें डिप्थेरिया, डिप्थेरिया में क्या होता है, मोटे मटमैले रंग की एक परत गले में आ जाती है, जिसकी वजह से सांस लेना, बोलना मुश्किल हो जाता है, है ना। और इसके लिए कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थेरिया, आप देखिए डिप्थेरिया में डिप्थेरिया आ रहा है ना, टिटेनस में टिटैनी, क्लोस्ट्रीडियम टिटैनी, तो आप देखिए नाम में ही उसके आ जा रहा है। तो डिप्थेरिया में नाक और गला प्रभावित होते हैं और उसके जीवाणु का नाम क्या है भैया, कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थेरिया। इसके बाद और देखें निमोनिया, निमोनिया में देखिए डिप्लोकोकस निमोनी, यहां पर भी निमोनिया से निमोनिया आ गया। फेफड़े प्रभावित होते हैं। जनरली इसमें क्या होता है, लंग्स में कभी कभी पानी भर जाता है, ठीक है, वो आ, या आ, शीत आ जाती है निमोनिया के केस में, खासकर छोटे बच्चों और बुजुर्गों में यह देखा जाता है। एंड लास्ट आते हैं गोनोरिया। गोनोरिया यौन संक्रमण रोग है, ठीक है। यौन संक्रमण रोग का मतलब आप उसको एड्स वगैरह की कैटेगरी में नहीं रख सकते, जानलेवा नहीं है, पर यह यौन संबंध से फैलता है एक से दूसरे शरीर में, ठीक है। तो ये आपका रहा बैक्टीरिया का सेक्शन, ये रहा आपका पूरा बैक्टीरिया का सेक्शन। यहाँ से जितने भी पॉसिबल उस तरह के रोग हैं जो इंपॉर्टेंट हैं उनको यहाँ पे हमने डिस्कस किया है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें तो बहुत अच्छा रहेगा, है ना।
कि ये पूरे के पूरे जो रोग हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर टी बी, टिटनेस, डिप्थेरिया, निमोनिया, काली खांसी, कुष्ठ रोग, ये इंपॉर्टेंट है इसके। यहां से सवालें आपकी पक्का है बन सकती हैं। चलिए हम नेक्स्ट पर आते हैं। नेक्स्ट है हमारा आपका क्या भैया, विषाणु। विषाणु से होने वाले रोगों को जरा हम डिस्कस करते हैं। चलिए आगे चलते हैं।